ओके अब हम यहां स्टार्ट करेंगे डीपेपी नंबर फिफ्टीन एंड चैप्टर इस बायोजिकल क्लासिफिकेशन इसके अंदर हम यहां पर आते हैं फर्स्ट कोश्चिन में तो फर्स्ट कोश्चिन के अंदर हम बात करें यहां पर अब यह कोश्चिन हमें हाँ पर नूट्रिक्शन या उसके हैबिटेट के अकोडिंग पूछा हुआ है कि कोई एक और्गेनिजम हमें इन चारों में से पिक करना है और जो और्गेनिजम है या गुरॉप ओर्गेनिजम है वो रहता कहाँ पर उस और्गेनिजम की बोडी जो है वो मूव करती है अलम्ग डिकेंग्ट्रिक्स एंड लियूज अन्गल्फिंग और्गेनिक मटिरियल अब X क्या हो सकता है तो पहले हम बात करें यहां पर slime mold, dye atoms, amoeba और uglinoids तो यहां पर हम चार जो options दे रखे हैं इन चारो options में अगर हम बात करें तो ऐसे organism का group जो हमें यहां पर decaying trig या leaves पर उन वहां पर रहता हो तो वह होता है हमारे पास slime molds जो slime molds होते हैं वह mode of nutrition शो करते हैं saprophytic यह saprophytic mode of nutrition शो करते हैं और यह decaying और materials के उपर रहते हैं तो इसका answer जो होगा हमारे यहां पर तो वह होगा slime molds